एसडीएम के आदेशों को दरकिनार कर दबंग लेखपाल ने करवा दिया अवैध निर्माण। पीड़ित को लेखपाल के द्वारा दी जा रही धमकी, निर्माण होकर रहेगा। मामला जनपद अयोध्या के तहसील मिल्कीपुर अंतर्गत ग्राम पंचायत पारा बभनान परगना पश्चिम राठ जनपद अयोध्या से निकल कर आ रहा है, जहां के निवासी अंजनी कुमार पुत्र देशराज ने उपजिलाधिकारी मिल्कीपुर को भूखंड संख्या दो शून्य शून्य दो चार शून्य दो चार एक का व पाँच सात चार का पाँच सात नौ का कब्जा। शून्य दशमलव छह से इकतालीस हेक्टेयर भूमि शिकायतकर्ता व अन्य खातेदारों के नाम संक्रमणीय भूमिधर दर्ज कागजात हैं। उक्त भूखंडों के बंटवारे का वाद एसडीएम कोर्ट पर विचाराधीन है। यहां तक कि पत्रावली कुर्रा हेतु हल्का लेखपाल दिनेश पांडे के पास मौजूद है, जिस पर एसडीएम मिल्कीपुर अमित कुमार जायसवाल के द्वारा यह आदेश हल्का लेखपाल दिनेश कुमार पांडे को दिया गया था कि कुर्रा बंटवारे तथा यथास्थिति बरकरार रखी जाए, लेकिन पीड़ित का आरोप है कि दबंग लेखपाल दिनेश पांडे के द्वारा विपक्षी अशोक कुमार तिवारी पुत्र केसरी प्रसाद तिवारी से मोटी रकम लेकर स्वयं मौजूद होकर दबंगई के साथ पीड़ितों के साथ ज्यादती की गई। पीड़ित एसडीएम के आदेश को लेकर एसडीएम का चौखट चूमता रहा। उधर लेखपाल एसडीएम मिल्कीपुर को गुमराह करते हुए बिना बंटवारा के गेट का पिलर लगवाकर कब्जा करा दिया गया। इधर एसडीएम साहब आदेश ही करते रह गए और कहते हैं कि दबंग लेखपाल यहां पर फिल्म दामिनी से सनी देओल का डायलॉग याद कर रहा है, जब कहता है कि जज ऑर्डर ऑर्डर करता रहेगा और तू पिटता रहेगा। विपक्षी ने सरकारी नाली में पानी निकालने के लिए लगी पाइप पर मिट्टी पटाई करके पानी को भी रोक दिया। ग्राम पंचायत की बागडोर लेखपाल के हाथ में सौंपी गई है। उस ग्राम पंचायत के लोगों का भाग्य उदय जाएगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही। मिलते हैं लेखपाल के नए कारनामे के साथ, तब तक आप इंतजार करें।